ओके, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Collection Framework के बारे में। अब ये जो Collection Framework है ना, फुल स्टैक डेवलपर हो या फिर ऑटोमेशन टेस्टर हो, सबको इंटरव्यू में पक्का पूछा जाता है हंड्रेड एंड वन परसेंट। ठीक है, काफ़ी फेमस है और लोग है ना काफ़ी इससे डरते हैं कि बहुत कॉम्प्लेक्स है, समझ में नहीं आता है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल सा ये framework है, तो इसी समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो इमेजिन करो कि कोई एक न्यूमेरिक कांस्टेंट मेरे को मेमोरी में स्टोर करना है, तो वो स्टोर करने के लिए मेरे पास में ऑप्शन है and that option is variable obviously. तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेता हूँ। अब ये जो है ये मेरा Repl.it है, आ, इसका लिंक मैं आपको इधर कमेंट में दे दूंगा, आप यहाँ पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हो ताकि आपको ये पूरा कोड उधर मिल जाए, आप यहाँ से वो कोड कॉपी भी कर, कर सकते हो जो भी मैं यहाँ लिखने वाला हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे let's say मुझे कोई कांस्टेंट है जो मेमोरी में स्टोर करना है, let's say ten मुझे मेमोरी में स्टोर करना है, तो ये स्टोर करने के लिए मैं वेरिएबल बना सकता हूँ something like this, x integer x is equal to ten. अब ये टेन हो जाएगा मेमोरी में स्टोर। बट इमेजिन करो मुझे एक से ज़्यादा कांस्टेंट अगर मेमोरी में स्टोर करने हैं तो वो मैं वेरिएबल ने, वेरिएबल के अंदर नहीं कर पाऊंगा। उसके लिए मेरे पास ऑप्शन है कि मैं Array बना सकता हूँ यहाँ पे। तो समझो मैंने Array बना लिया int i is equal to something, और यहाँ पे मैंने कुछ एलिमेंट ऐड कर दिए इलेवन, ट्वेल्व या फिर ट्वेंटी थ्री व्हाटएवर, और ये कुछ इस तरह से एलिमेंट मैंने ऐड कर दिए। तो मल्टीपल एलिमेंट्स को ऐड करने के लिए मेरे पास में ऑप्शन है Array का, जबकि सिंगल एलिमेंट को ऐड करने के लिए मेरे पास ऑप्शन है वेरिएबल्स का। फिर आप बोलोगे what is collection then, ठीक है, तो Array के कुछ ड्रॉबैक्स हैं और उन्हीं ड्रॉबैक्स को ओवरकम करने के लिए मार्केट में जावा लेके आया Collection Framework. ठीक है, अब क्या डिसएडवांटेजेस है Array के, आपको ये इंटरव्यू में पूछ भी सकते हैं। ठीक है, तो Array के डिसएडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस ऑफ Array, ठीक है, तो सबसे पहला डिसएडवांटेज है Array का, that is arrays are fixed in size. ठीक है, Array की साइज जो है ना वो फिक्स होती है, रन टाइम पे आप Array की साइज को बढ़ा नहीं सकते, ना ही कम कर सकते हो। समझो मैंने दस साइज का Array बना दिया और रन टाइम पे मैं उसमें इलेवंथ एलिमेंट ऐड करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो वहाँ पे मुझे तुरंत array index out of bounds exception आ जाएगी और मेरा कोड आगे एग्जीक्यूट नहीं होगा। इसका मतलब क्या, Array जो है वो फिक्स हो गए साइज में। दूसरा डिसएडवांटेज इसका है, arrays can store homogeneous elements only. ठीक है, Array सिर्फ और सिर्फ होमोजीनियस एलिमेंट्स को ही स्टोर कर सकते हैं, हेट्रोजीनियस एलिमेंट आप डाल ही नहीं सकते इसके अंदर। तो मैंने ना एक बंदे को इंटरव्यू में ऐसे ही पूछ लिया था कि भाई बताओ what is mean by array, तो उसने मुझे कहा कि Array ना एक डेटा स्ट्रक्चर है जिसके अंदर आप सिमिलर टाइप के एलिमेंट्स मतलब होमोजीनियस एलिमेंट को स्टोर कर सकते हो। फिर मैंने उसको कंफ्यूज करने के लिए ना ऐसा कुछ कोड लिख दिया। ठीक है, ध्यान से देखो, यहाँ पे मैंने लिख दिया ऑब्जेक्ट let's say Y और is equal to, यहाँ लिख दिया टेन, फिर लिख दिया मैंने हेलो, ठीक है, फिर लिख दिया ट्रू, फिर कॉमा करके लिख दिया मैंने सी, ठीक है। ऐसा मैंने Array बना दिया। फिर मैंने उसको पूछा कि भाई बताओ ये है क्या चीज़, मतलब ये चलेगा कि नहीं चलेगा। तो वो देख के थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया और बोला कि यार ये नहीं चलेगा, ये तो कंपाइल टाइम एरर दे देगा या तो रन टाइम एरर दे देगा। But let me tell you, यहाँ पे कोई भी एरर आपको नहीं आने वाली है, ये हैप्पीली चल जाएगा। क्यों? क्योंकि ये हेट्रोजीनियस Array आपको हेट्रोजीनियस दिख रहा है बट एक्चुअल में ये होमोजीनियस है। कैसे? यहाँ पे जो टेन है आपको लग रहा होगा कि ये इंटीजर है, but this is not integer, this is object, क्योंकि आपने इसको डाला है ऑब्जेक्ट Array में और इम्प्लिसिटली इंटीजर कन्वर्ट हो जाएगा ऑब्जेक्ट टाइप के एलिमेंट में। सेम ये स्ट्रिंग भी स्ट्रिंग नहीं है, ये भी ऑब्जेक्ट ही है, कन्वर्ट हो चुका है। फिर आप बोलोगे इसको प्रोग्राम से प्रूव कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। ध्यान से देखो, अगर मैं ऐसे लिख दूँ, देखो integer r is equal to y of zero. अब वाई ऑफ जीरो है क्या? वाई ऑफ जीरो तो एक इंटीजर है, तो क्या इस इंटीजर के साथ में मैं दूसरा इंटीजर ऐड कर सकता हूँ? वैसे तो हो जाना चाहिए, बट ध्यान से देखो यहाँ पे क्या हो रहा है। तो यहाँ एरर आ गई मुझे और एरर पे हॉवर करेंगे तो ये बता रहा है the operator plus is undefined for the argument type object and integer. What does this mean? इसका मतलब ये है कि यहाँ पे ये जो वाई ऑफ जीरो है ये बन चुका है ऑब्जेक्ट, ना कि इंटीजर, इसीलिए मुझे यहाँ पे एरर आ चुकी है। तो भाई ऊपर दिखने वाला ये जो Array है दिखने में हेट्रोजीनियस है बट एक्चुअल में ये बैकग्राउंड में होमोजीनियस Array है, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, इंटरव्यूअर आपको ऐसे ट्रिकी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ओके, तो Array के हो गए दो डिसएडवांटेजेस, पहला Array फिक्स्ड है साइज में और दूसरा Array के अंदर आप सिर्फ और सिर्फ होमोजीनियस एलिमेंट स्टोर कर सकते हो। बट Collection Framework जब आया तो इन्हीं दो ड्रॉबैक्स को सॉल्व कर दिया गया उसके अंदर, तो वही इसके यहाँ पर एडवांटेजेस बन गए। तो Collection Framework जो है वो आपका ग्रोएबल है, मतलब इसको रन टाइम पे आप बढ़ा सकते हो। You can insert more elements than its capacity at the time of execution. मतलब जब आप रन कर रहे हो अपने कोड को <clears throat> और आपने दस कैपेसिटी का Collection बना दिया तो उसको आप बढ़ा के ग्यारह, बारह, तेरह भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा यहाँ पे एडवांटेज आपको मिल जाता है कि collection can store homogeneous as well as heterogeneous elements, ठीक है। तो Collection में आप होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस दोनों टाइप के एलिमेंट्स इंसर्ट कर सकते हो सेम टाइम, आपको कोई एरर नहीं आने वाली, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ तीसरा एडवांटेज भी मिल जाता है, that is multiple data structure support, ठीक है। मल्टीपल डेटा स्ट्रक्चर सपोर्ट मतलब Array में तो आपको एक ही डेटा स्ट्रक्चर मिल रहा था, that is Array, ठीक है। अगर आपने डेटा स्ट्रक्चर नाम का एक सब्जेक्ट सुना होगा जिससे सब खौफ खाते थे, ठीक है, तो उस सब्जेक्ट में काफ़ी सारे डेटा स्ट्रक्चर्स को एक्सप्लेन किया गया। उनमें से जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेटा स्ट्रक्चर है वो सारे के सारे आपको Collection Framework में मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ आपको मिलता है Array, ठीक है, फिर ये आपको मिल जाता है डबली लिंक लिस्ट, ये एक डेटा स्ट्रक्चर मिलता है आपको इधर। इधर आपको स्टैक मिल जाता है, इधर आपको हैश टेबल मिल जाता है, इधर आपको ट्री मिल जाते हैं। ठीक है, तो इतने सारे डेटा स्ट्रक्चर आपको Collection Framework के अंदर देखने को मिल जाते हैं। अब जाहिर सी बात है कि हर डेटा स्ट्रक्चर का अपना अपना एडवांटेज है, अपना अपना डिसएडवांटेज है। तो आप बीइंग प्रोग्रामर डिसाइड कर सकते हो कि मुझे कौन से डेटा स्ट्रक्चर के साथ में जाना है। ठीक है, तो चौथा यहाँ एडवांटेज हो जाता है Collection Framework का, and that is readymade method support. ठीक है, रेडीमेड मेथड सपोर्ट, इसका मतलब क्या है? तो यहाँ Collection Framework जो है वो काफ़ी सारे क्लासेस और इंटरफेसेस से मिलके बना हुआ है। तो जाहिर सी बात है कि इनके अंदर बहुत सारी मेथड्स भी आपको मिल जाएंगी और इन्हीं मेथड्स का इस्तेमाल करके जो बेसिक बेसिक ऑपरेशंस है वो आप चुटकियों में कर सकते हो बिना लॉजिक लिखे। मतलब इमेजिन करो कि आप Array के अंदर के जो एलिमेंट्स हैं उनको सॉर्ट करना चाहते हो, तो वहाँ भी आपको ना लॉजिक लिखना पड़ेगा, फॉर लूप वॉर लूप सब लिख के। ठीक है, बट यहाँ collection में वैसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इधर डायरेक्टली आपको सॉर्ट नाम की मेथड मिल जाती है जहाँ से आप collection को सॉर्ट कर सकते हो। हालांकि कुछ कुछ collection तो ऐसे होते हैं जो प्री डिफाइंड, मतलब पहले से ही सॉर्ट करके आ जाते हैं। ठीक है, तो आपको वो भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मतलब कम से कम लॉजिक में आपका काफ़ी ज़्यादा काम होने वाला है अभी। ठीक है, and that is why collection framework came in market. तो ये है चार एडवांटेजेस Collection Framework के ओवर Array. इसलिए Array को हटा के हम धीरे धीरे जाने वाले हैं Collection Framework के ऊपर। Okay, so this is the introduction of collection framework. अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे और इसको डीप डिटेल में डिस्कस करते रहेंगे। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो और ये Repl पे फॉलो करना ना भूलें, ये सारी नोट्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगी।